तो flipkart की तरफ से दोस्तों एक और बॉक्स आ चुका है और इसके अंदर है poco X5 5G और इसके बारे में आज सारी जानकारी आपको मिलेगा। वैसे ओपन बॉक्स डिलीवरी था तो जैसे तैसे मैंने वीडियो शूट कर लिया, आप देख सकते हैं ये है poco X5 5G। इसको ओपन करने के बाद दोस्तों एक और बॉक्स आपको देखने को मिलेगा जहां पर सिम इजेक्टर पिन है, इसके अलावा कुछ पेपर वर्क्स है और एक केस भी दिया गया है, क्वालिटी अच्छी है। इसके अलावा दोस्तों ये है हमारा मेन स्मार्टफोन, मैंने निकाल लिया है एंड लुक वाइज तो अच्छा लग रहा है, इसको ऑन करके साइड रख लेते हैं दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पर से आपको type A to type C का केबल मिलेगा और एक 33 वाट का एक एडाप्टर भी दिया गया है। तो इस फोन की unboxing काफी ज्यादा सॉर्टेड थी दोस्तों। वैसे हाँ, इस फोन को ना मैंने कंपेयर भी किया है आईकू के Z7 5G के साथ और इसका वीडियो अगर आपने नहीं देखा है unboxing वाला तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, आपको आइडिया लग जाएगा, क्योंकि ये फोन भी उसी प्राइस ब्रैकेट में आता है जिस प्राइस में आपको ये फोन देखने को मिलता है, क्योंकि ये आपको सिक्स वन ट्वेंटी एट का मिलेगा एटीन ट्रिपल नाइन में और इसका एक दूसरा वेरिएंट आता है एट टू फिफ्टी सिक्स का जो कि आपको ट्वेंटी ट्रिपल नाइन में मिलता है। तो बैंक ऑफर्स भी लग जाते हैं, 2000 तक के इंस्टेंट डिस्काउंट आपको मिल सकते हैं। वैसे देख लेना, मेरे वेबसाइट का भी लिंक मैं आपको दे दूंगा। तो बेसिकली दोस्तों इस फोन को ना जब मैं देख रहा था तो मुझे एक फ़ोन और दिखा जो कि है Poco X4 Pro 5G। Already मैंने आपको बहुत बार बताया है, ग्लास बैक पैनल 67 वाट का आपको सपोर्ट मिलता है, वहाँ पर भी वही प्रोसेसर है। तो बेसिकली मुझे लगा कि वो फ़ोन 15,000 में मिल रहा है तो इसको लॉन्च करने का क्या सीन था। तो जब क्वेश्चन मैंने मेरे दिमाग में आया तो मैंने बस एक चीज़ नोटिस किया कि हाँ भाई, नया साल नया नाम और यहाँ पर एंड्रॉयड 12, तो ये सारे अपडेट्स के साथ ये फ़ोन आपको देखने को मिलता है। खैर चलो ज़्यादा टांग नहीं खींचते हैं। सबसे अच्छी बात जो मुझे ये फ़ोन की लगी वो है दोस्तों यहाँ पर से थोड़ा हल्का है ये फ़ोन। वैसे हाँ उतना हल्का नहीं है आईकू के Z7 के जितना, बट ये जो फ़ोन है ये आपको ना 190 ग्राम के अराउंड का वेट के साथ आपको देखने को मिलता है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा। एंड 5G के 7 बैंड्स आपको मिलते हैं। स्पीड टेस्ट जो हमने किया था उसका भी रिजल्ट आप देख सकते हैं। एंड कॉलिंग के दौरान दोस्तों आपको अच्छी बात यह है ना कि आपको MIUI dialer मिलता है, तो आपको ना मतलब बेसिकली वो जो कॉलिंग वाला जो रहता है ना, जो गूगल वाली बोलती है ना आंटी जी कि भैया कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है, वो चीज़ यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो ये चुपके से रिकॉर्डिंग करने के लिए सही चीज़ है, तो यहाँ पर एक एड ऑन रहेगा। एंड बाकी दोस्तों मुझे दूसरा चीज़ अच्छा लगा कि इसमें जो प्रोसेसर दिया गया है वो है स्नैपड्रैगन का 695 का processor. And Geekbench scores भी आप देख सकते हैं, एंटूटू स्कोर्स भी आप देख सकते हैं। इवन मैंने सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट भी किया था, भाई रिजल्ट काफ़ी अच्छे निकल के आए थे। फ्रेम रेट्स जो हमने गेम प्ले किया था कॉल ऑफ ड्यूटी उसको आप देख सकते हैं। एंड गेमिंग एक्सपीरियंस भी आपको अच्छी देखने को मिलती है। तो ऑल इन ऑल आपको ना ये बेसिकली जो स्नैपड्रैगन का 695 है already tried and tested processor है भाई, इस पर आप रिलाई कर सकते हैं। गेमिंग करने के लिए भाई three point five M M jack भी आपको दिया गया है। फास्ट चार्जर चलो ठीक है 33 वाट का है, लेकिन चलो टाइप सी के साथ आपको मिलता है, तो दोनों चीज़ आप एक साथ कर सकते हैं। रीड एंड राइट स्पीड भी काफ़ी अच्छे निकल के आए थे। तो देखा जाए घुमा फिरा करके आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा। और डिस्प्ले भी थोड़ा बड़ा है, क्योंकि मैं कल के कमेंट को देख रहा था, काफ़ी लोग बोल रहे थे छोटे स्क्रीन वाले स्मार्टफोन में ना गेमिंग करने में दिक्कत आती है, तो वो चीज़ यहाँ पर आपको सीन नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है। वही सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस का एमोलेड के साथ आपको देखने को मिलेगा। ट्वेल्व हंड्रेड निट्स का आपको पीक ब्राइटनेस दिया गया है एंड इवन ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। और अच्छी बात यह है कि बिंदी नॉच आपको दिया गया, मतलब डॉट नॉच आपको दिया गया है। तो अगेन जो इमर्सिव एक्सपीरियंस होता है ना व्यूइंग एंगल ये सब के हिसाब से आपको बहुत सही लगेगा। बट दो चीज़ मैंने नोटिस किया कि पहला तो यहाँ पर से ना आपको वीडियो अगर आप देखते हैं तो 4K मैं वीडियो प्ले कर रहा था, ऑप्शन नहीं दिया जा रहा था, पता नहीं कुछ अपडेट के माध्यम से फिक्स हो सकता है। एंड सेकेंडली HDR का भी ऑप्शन नहीं मिल रहा था यूट्यूब पे, ऑल्दो मैं ये वीडियो HDR वाला ही प्ले कर रहा था, तो वो दो चीज़ मुझे देखने को मिला। बट हाँ, ओवरऑल अगर आप बाहर भी जाते हैं, मैं धूप पे भी गया था अभी थोड़ी देर पहले, मुझे ना एक प्रिंट कराना था, मतलब थोड़ा लाइट का इशू हो गया था, मुझे एक पैकेट को सेंड करना है एक बंदे को, तो इसके अंदर दूसरा फ़ोन है, तो वही मेरा फ़ोन एक सेल हुआ था, तो उसके लिए मैं गया था बाहर, तो वही था कि मतलब मैं इसको चेक किया, मुझे रिजल्ट अच्छे देखने को मिले थे। तो ऑल इन ऑल मतलब परफॉर्मेंस और डिस्प्ले के हिसाब से आप रिलाई कर सकते हैं। बट एक जगह कॉस्ट कटिंग की गई है कि यहाँ पर सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर आपको दिया गया। भाई पहले आप आउटपुट सुन लो। तो हम एक्सपेक्ट करते थे कि डुअल स्पीकर मिल जाए, बट वो चीज़ तो यहाँ पर नहीं मिलता है। और एक चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जो आपको सिम कार्ड दिया गया है वो हाइब्रिड स्लॉट वाला है, तो दो सिम कार्ड आप लगा सकते हैं या एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड। वैसे यहाँ फाइव जी इनेबल्ड है तो अच्छी बात रहेगी दोस्तों। एंड ये जो स्मार्टफोन है ये पतला है, हल्का भी है, ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा। एंड चलो यहाँ पर मैं फिजिकल ओवरव्यू दिखाता हूँ, तो पीछे की तरफ आप देख सकते हैं ट्रिपल कैमरा का सेटअप है, आप देख लो। बाकी यहाँ पर एलईडी फ्लैश, poco की ब्रांडिंग, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, फाइव जी यहाँ पर मेंशन किया गया है। लेफ्ट साइड की तरफ से आपको सिम ट्रे मिलता है, वही जो आप मैंने आपको बताया हाइब्रिड स्लॉट है। नीचे की तरफ से मेन माइक्रोफोन, टाइप सी का पोर्ट और स्पीकर के वेंट्स सिंगल स्पीकर के साथ आपको मिलेगा। और यहाँ पर से राइट साइड की तरफ आपको मिलता है पावर ऑन ऑफ का की, और यहीं पर से फिंगरप्रिंट सेंसर है। ऊपर की तरफ वॉल्यूम अप एंड डाउन के की मिलेंगे। एंड सबसे टॉप में दोस्तों आपको सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन के साथ I R sensor and three point five M jack मिलता है। फ्रंट की जहां तक रही बात दोस्तों, आपको 13 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल जाएगा। एंड जहां तक रही बात दोस्तों बेजल्स की, तो थोड़े से ऊपर की तरफ कम है, बट नीचे की तरफ से आपको रिलेटिवली ज्यादा देखने को मिलेगा। वैसे एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूंगा, तीन फोन्स में से आप कौन सा पिक करोगे, iQOO Z seven five G, Motorola G seventy three five G या फिर poco X5 5G? क्योंकि तीनों बीस हजार के नीचे आपको मिलते हैं, तीनों की unboxing मेरे चैनल पे आपको मिलेगी, तो कमेंट के माध्यम से हमें आप जरूर बताइएगा। और अगर आप मैसिव कंपैरिजन देखना चाहते हैं इन तीनों डिवाइसेस का, वो भी आप हमसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, वीडियो जरूर आ जाएगा आपके रिक्वेस्ट में। एंड अगर इसके सॉफ्टवेयर की बात करते हैं दोस्तों, तो अबाउट सेक्शन में मैं ले जाकर के आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं सारे डिटेल्स यहाँ पर से मेंशन किए गए हैं। इवन यहाँ पर से Android 12 out of the box आपको मिलता है, तो वो चीज़ मुझे थोड़ा सा खला। वैसे रैम एक्सपेंशन आप कर सकते हैं। एंड जहां तक रही बात दोस्तों ब्लोटवेयर के बारे में, तो भाई यहाँ पर भर भर के आपको मिलते हैं जिनको आप पर्सनली अनइंस्टॉल कर सकते हो। और जब आप इसको पहली दफ़ा बूट करोगे ना, तो वहीं पर से ना बहुत सारे ऐड ये सब के ऑप्शंस आ जाते हैं, तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि भाई उसको बंद कर देना, ताकि ना आपको थोड़ा सा ना ज़्यादा अच्छा क्लीन एक्सपीरियंस मिले। But to be very honest, मुझे ना ये एम आई यू आई थोड़ा बेटर लगता है, बहुत सारे कस्टमाइजेशन, बहुत सारे दुनिया भर के फीचर्स रहते हैं, तो ये चीज़ काफ़ी लोगों को पसंद आता है। जो मैंने स्टार्ट में आपको बताया कि भैया M I U I dialer आपको मिलता है, तो उसकी वजह से ना गूगल आंटी आपको बार बार डिस्टर्ब नहीं करेगी, आप चुपके से रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो ये सर कुछ मुझे थोड़ा अच्छा लगा। और टॉप ऑफ that आपको ना I R sensor भी मिलता है, गर्मी के टाइम में आप एसी को भी यूज़ कर सकते हैं, तो वो सब चीज़ यहाँ पर एड ऑन है। एंड जहाँ तक रही बात मेरे यूजेज एक्सपीरियंस के बारे में, तो सिक्स जी बी का वेरिएंट मैं यूज़ कर रहा हूँ और मुझे कोई लैग स्टटर एज सच अभी देखने को नहीं मिला। काफ़ी फास्ट है, फ्लूइड है एंड वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, तो इसकी वजह से ना थोड़ी फ्लूइडिटी और ज़्यादा आ जाती है इस फोन के अंदर।
आपको मैं यहाँ पर से ना कैमरा का यूआई दिखाता हूँ, तो फोटो मोड देख सकते हो। वीडियो मोड में यहाँ पर से अगर मैं आपको दिखाऊँ सेटिंग्स में जा करके तो आपको thirty F P S one zero eight zero का ऑप्शन मिलता है। एंड फ्रंट में दोस्तों यहाँ पर से अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पर भी सेम है। तो बेसिकली 4K का रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है and normal E I S support करता है ये फ़ोन। तो कुछ सैम्पल्स है आप यहाँ पर से देख लो। डिटेलिंग तो आपको डेफिनेटली अच्छी देखने को मिलती है एंड जितना मैंने इसको टेस्ट किया I am definitely satisfied with the result. हालांकि हाँ, थोड़ा ज़्यादा मेगापिक्सल होता फ्रंट में तो थोड़ी और डिटेलिंग आ सकती थी, बट it's okay. जहाँ तक रही बात दोस्तों वीडियो सैंपल की, तो फुटेज आप देख सकते हैं।
तो ये है दोस्तों poco X5 5G का बैक कैमरा का सैंपल। थोड़ा सा मैं चल करके रिकॉर्डिंग कर ले रहा हूँ स्टूडियो के अंदर ही, तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा। और बाकी यहाँ पर से फोकसिंग टेस्ट कर लेते हैं, तो फोकसिंग तो ठीक ठाक कर ले रहा है ये, आप देख सकते हो। बाकी रिजल्ट एंड क्वालिटी कैसी लगी कमेंट के माध्यम से हमें आप बताइएगा। एंड ये है दोस्तों इसके फ्रंट कैमरा का सैंपल, आप देख सकते हैं। पूरा हाथ को मैंने स्ट्रेच कर दिया है। थोड़ा सा इस तरफ आता हूँ जिधर लाइट नहीं है तो आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में थोड़ा सा डायनामिक रेंज और इम्प्रूव हो सकता है एंड ग्रेन्स मुझे दिख रहे हैं जो कि आप भी शायद देख सकते हो। तो आप बताओ कि आपको क्वालिटी कैसी लगी।
तो ऑल इन ऑल दोस्तों इसका कैमरा सेटअप एकदम बेस्ट तो नहीं है, बट हाँ आपको ना एक्सपीरियंस ठीक देखने को मिल जाएगा। वैसे जब इसको हम iQOO Z7 5G के साथ कंपेयर करेंगे तो उस समय आपको और भी आइडिया लगेगा। OIS के साथ वहाँ पर आपको मिलता है, तो वो चीज़ का वेट आप ज़रूर कर लीजिएगा। वैसे यहाँ पर से दोस्तों सिक्योरिटी पर्पस के लिए साइड की तरफ आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है। ऑल्दो यहाँ पर एमोलेड डिस्प्ले है, बट ठीक है यार, बहुत ज़्यादा फास्ट है, काफ़ी लोगों को पसंद आता है और ये चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। जहाँ तक रही बात दोस्तों फ्रंट में, तो फेस अनलॉक भी मिल जाता है, तो उसका भी रिजल्ट आप देख सकते हैं, तुरंत से ये अनलॉक कर देता है डिवाइस को। फास्ट है, रिलायबल है, बट वही है कि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर होता, क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले है तो और ज़्यादा अच्छी बात होती, बट ठीक है नहीं है। अब चलो कुछ एक्स्ट्रास की बात कर लेते हैं। तो सार वैल्यू विद इन लिमिट में है। इसके अलावा वाइड वन एल वन का सर्टिफिकेशन आपको मिलता है। स्टोरेज के स्पीड टेस्ट काफ़ी अच्छे निकल के आए थे प्राइस के हिसाब से। बाकी यहाँ पर से सारे सेंसर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। इवन एफ एम रेडियो का भी सपोर्ट आपको मिलता है। और इसके साथ साथ दोस्तों जब स्टोरेज को हमने चेक किया था फर्स्ट टाइम जब बूट किया था तो कुछ इतना स्टोरेज यहाँ पर एम्प्टी मिल गया था। तो इस poco X5 5G के रिगार्डिंग मैंने आपको सारी जानकारी दे दिया। और प्राइस की बात करते हैं तो सिक्स वन ट्वेंटी एट आपको मिलेगा एटीन ट्रिपल नाइन में, एट टू फिफ्टी सिक्स आपको मिलेगा ट्वेंटी ट्रिपल नाइन में। कुछ बैंक के ऑफर्स चलेंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लेना, मेरे वेबसाइट का भी लिंक आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं वर्डिक्ट के बारे में। तो जो चीज़ें हैं ना मुझे अच्छी लगी वो है इसका डिज़ाइन, बिल्ड क्वालिटी मुझे अच्छा लगा, मतलब ओवरऑल देखा जाए तो। एंड इवन दोस्तों इसका डिस्प्ले सुपर्ब है, क्योंकि जनरली हम देख रहे हैं रेडमी हो गया या poco हो गया, सारे मैंने आजकल के डेट में six point six seven inches का डिस्प्ले एमोलेड विथ 120 हर्ट्ज, तो यहाँ पर भी ये चीज़ मिलता है, ये चीज़ प्लस पॉइंट है। 5G आपको अच्छा देखने को मिलता है, कैमरा के एक्सपीरियंस आपको डिसेंट देखने को मिलते हैं। सिंगल बॉटम फायरिंग है तो वो चीज़ मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगा स्पीकर के टर्म्स में। एंड बाकी दोस्तों अगर देखा जाए ना, एंड्रॉइड 12 के साथ ही आपको मिलता है, तो वो सब चीज़ है। तो ओवरऑल एक अच्छा पैकेज है, मैं इतना बोलूँगा। लेकिन वही है कि आप वेट करके खरीदो या फिर कार्ड ऑफर लगा करके खरीदो, क्योंकि 19,000 थोड़ा डेफिनेटली उतना ज़्यादा जस्टिफाई नहीं कर रहा है मेरे हिसाब से।
बाकी हाँ, गेमिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से स्नैपड्रैगन 695 डेफिनेटली जस्टिस कर देगा, क्योंकि 3.5 एम जैक भी है इसके अंदर, तो वो सारे चीज़ हैं। और बाकी ऑन एंड ऑल अगर आपका बजट ठीक ठाक है, मतलब सोलह सत्रह हज़ार के आसपास जा रहा है, कार्ड ऑफर में लगा के खरीद सकते हैं, गो विद दिस डिवाइस. और बाकी तो यार कंपैरिजन हमारे चैनल पे आपको मिल ही जाएगा, तो उसको भी देख करके आप जजमेंट ले सकते हैं। और बाकी इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके कोई फीडबैक होंगे कमेंट ज़रूर करना। बाकी इस वीडियो में इतना ही, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाना। So thanks a lot for watching.